हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करेंगे yes bank के बारे में। जिस स्ट्रैटेजी पे हम काम कर रहे हैं फ्रेंड्स, वो काफ़ी काम आ रही है और कई लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया है, सर ये स्ट्रैटेजी काम कर रही है, इस समय शेयर होल्डर्स को क्या करना चाहिए वो हम आगे देख लेते हैं। और जिस तरह का डेटा निकल कर आया है फ्रेंड्स, वो काफ़ी प्रशंसनीय है और यहाँ से तेज़ी पकड़ता हुआ दिख सकता है yes bank. चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो एक रिमाइंडर दे देता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और उसके बाजू जो बेल की घंटी है वो भी दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह की प्रॉफिटेबल ट्रेड सबसे पहले मिले। Yes bank में ट्रेडिंग करना अभी काफ़ी सिंपल हो चुका है फ्रेंड्स। जैसे कि मैं लगातार आपसे कह रहा हूँ, ये बारह रुपये और चौदह रुपये के बीच में ही चल रहा है और हमें इस मोमेंट का पूरा पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए। चलिए सीधा चार्ट पर उतर जाते हैं, हम देख लेते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा था और टेक्निकल इंडिकेटर्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं। जैसे कि मैंने अपने कल के वीडियो में भी कहा था फ्रेंड्स, आज yes bank में तेज़ी दिख सकती है, उसी प्रकार से आज तेज़ी दिखाया है yes bank ने। हमें कल क्या करना चाहिए वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं एक ग्रीन कलर का कैंडल बनाया है और कल अगर मार्केट पॉजिटिव ओपन होती है तो मुझे लगता है ये चौदह रुपये के ऊपर जाता हुआ दिख सकता है। अगर हम एमएसीडी को देखें तो एमएसीडी क्रॉसओवर करने के लिए रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। आरएसआई इस समय पॉजिटिव इंडिकेट कर रहा है और विलियम परसेंटेज भी ऊपर की तरफ जाने का डायरेक्शन दे रहा है फ्रेंड्स। तो ओवरऑल हम अगर हम इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो इंडिकेटर्स पॉजिटिव इंडिकेट कर रहे हैं। मैं आपको डायरेक्टली चार्ट पर डिस्कस कर रहा हूं फ्रेंड्स, कोई न्यूज़ नहीं बता रहा हूं, क्योंकि इस समय yes bank को ऊपर लेके जाने वाली एक ही न्यूज़ है, वो है एआरसी, जो कि निकल कर नहीं आई है। इसके लिए हमें और संयम रखना होगा और ये स्ट्रैटेजी जो डिस्कस कर रहे हैं वो शॉर्ट टर्म के लिए है। यहाँ पर मैंने लाइंस बनाए हैं, जब कभी भी इसमें गिरावट होती है तो आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं और ये एक रेंज बाउंड होकर चल रहा है फ्रेंड्स, और इसी रेंज में रहेगा जब तक कोई बड़ी पॉजिटिव या नेगेटिव न्यूज़ नहीं आ जाएगी। वो कंसिडर करते हुए हमें गिरावट पे माल खरीदना है और जब ये हल्का सा ऊपर जाता है तब इसमें से एग्जिट हो जाना है। और आपको तो पता ही है ये एक penny stock है, दस पैसे बीस पैसे में भी एक बड़ा मार्जिन निकाल कर ट्रेडर साइडलाइन हो जाते हैं, यानी कि प्रॉफिट कमा कर निकल जाते हैं फ्रेंड्स। तो आपको भी वही करना है, ये मूवमेंट का पूरा पूरा फ़ायदा उठाना है। और मुझे लगता है कल ये चौदह रुपये दस पैसे, चौदह रुपये बीस पैसे भी जा सकता है। कल अगर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पॉजिटिविटी रहती है तो आपको इंडियन मार्केट में भी पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। और दोबारा से बता दूं फ्रेंड्स, अगर yes bank टूटता भी है तो बारह रुपये का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, उस पर आकर रुकेगा। हाँ, अगर ऊपर की तरफ जाएगा तो बड़ा स्कोप है, आपको ये अठारह रुपये बीस रुपये भी जाता हुआ दिख सकता है। और हमारी कल की स्ट्रैटेजी रहेगी, फर्स्ट टारगेट रहेगा चौदह रुपये दस पैसे और सेकेंड टारगेट रहेगा चौदह रुपये बीस पैसे। इसी के साथ मैं अपना वीडियो वाइंड अप करता हूं। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज़ है, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे लाइक कर कर इनकरेज करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको इसी तरह की प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी सबसे पहले मिले।